अब देख लिजे भारत सरकार की नाकामियों का पोल खोलता हुआ यह एक ऐसा अंडर पास है जिसमें हमेशा हमेशा पानी लगा रहता है और वक्त पानी लगा रहता है कई से पार करते हैं अच्छा ठीक अगर बोरा लाधा हो तो ऐसे उठाए के पार करना पड़ता है इधर पानी रहे आते हैं पानी आते हैं श्को शाथ समूंदर बोल जाता है यहां बोल सकते हैं यहां है प्रणाम किजिए मेरा नाम होगा रिषिक पुर भारती और आप देखना शुरू कर चुके हैं पुरुवान चल परिवेश आज इस समय मेरे पीछे जो अंडर पास दिखाई पड़ रहा है इस कटाई टिकट गाओं में बना हुआ अंडर पास है पहले मतलब एक धाला हुआ करता था अब उसके अस्थान पर मतलब अंडर पास बनाया गया है चलिए इसकी कमियों और अच्छाईयां दोनों को दिखाते हैं हम आपको एक हमारे जो सस्क्राइबर थे उन्होंने बताया कि यहां पर हमेशा पानी लगा रहता है अच्छा खासा बना हुआ है इसमें कोई मतलब दो राय नहीं है और गवर्मेंट ने इस पर अच्छा खा पानी जल भराव की जो इस्तिती है वो मतलब हमेशा हमेशा मतलब हर अंडर पास में असमस्या देखने को मिल सकती है यहां पर मतलब यहां का जो जल अस्तर है थोड़ा ऊपर है और उस जल अस्तर के ऊपर हो जाने के कारण यहां हमेशा इधर दिखाईए आगे दिखाईए यहां पर हमेशा पानी लगा रहता है जहां तक मतलब संभा हो सकता है मतलब मैं जाने का प्रयास कर रहा हूं और जागा अब यहां से कोई ब्यक्ति अगर चाहे कि पैदल वह ब्यक्ति चला जाए इस पार से उस पार देखिए यह लग रहा है कि एक साथ समुद्र की तरह है ए इस समय आप देख सकते हैं कि यहाप पानी लगा हुआ है तो बरसात के मौसम में क्या इस्तिती होती होगी आप कल्पना कर सकते हैं यहां पर मतलब एक सीवेज जो गोरकपुर के तरफ जो अंडरपास बने हुआ है वहाँ पर सीवेज की बेवस्था है अगर यहां पर वह सीवेज की बेवस्था लगा दी जाती है तो सायद मतलब मेरे हिसाब से आने जाने के लिए मतलब यह स्वहूलियत हो सकती है चलिए कुछ चुछ ग्रामवार्शी हैं हम औनसे मतलब बाच सीथ करने प्रयास कर रहे हैं बभा क्या नाम होगा आपका शुरैस 되어 सूरेश या ढौँ इधर से इस पार से उस पार आप जाते हैंना जाते हैं वो не पान लए बाद याता है कभी-कभी तो कई से घाते हैं अब क्या करें हम यो तो उपर से उस पर से हाँ इस पास जाना पड़ता है अगर उस समय कोई ट्रेन आ रही होगी तब क्या हो तो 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 देखते हो ना पड़ता है अब देख लिजे भारत सरकार की नाकामियों का पोल खोलता हुआ यह एक अंडर पास है जिसमें हमेशा हमेशा पानी लगा रहता है कभी ऐसा होता है कि पानी सुखता है यह सर पाने सुखता है रेल रेल्बे और रेल विभाग जो बोर्ड है उसके इंजीनिरों को यह मतलब ध्यान मेरा करके बनाना चाहिए अगर यह माली जिए कि उनको पाले से जानकारी नहीं थी तो यहां पे जो एस्थानिय लोग है पाले उनके उनसे मतलब कुछ शला ली जाए कि यहां का जो जल अस्तर है कैसा है आसपास में जो गाहों है उनसे मतलब पाले सर बेच्षड कर लेना चाहिए कि यहां का जल अस्तर थोड़ा उपर है कि नीचे है उस हिसाब से मतलब देखना चाहिए और सिमेंटेर जो भी हो अगर मान लिजे कि उपर से भी ब्लॉक कर दिया जाए तब आपको इसे जाए तो तो परसानी हो जाएगी तो तो हर पास कमलोग इसमें चाती बन जाना ही पड़ेगा देख लीजे अगर इस अगर इस कोचडेम से अगर पार करना पड़े अगर कोई लोग आते हैं कि नियम को नहीं तोड़ना चाहिए था नहीं तोड़ना चाहिए हमें सा मतलब हर तरह से बताया जाता है कि नियम को नहीं तोड़ना है आपको नियम तोड़ना पड़ेगा क्यो क्योंकि इस राष्टे से होकर करके आप नहीं जा सकते हैं अगर आप नियम में है तो यहाँ पर आप खुद गलत हैं अब गलत क्या है सही क्या है अब रेलबे विभाग और जो यहां के ठेकेदार हैं उनको यह समझना चाहिए हमारे साथ हमारे एक दर्सक का लिजे वो देव इन्हों ने इसकी स्वतीक जानकारी हमें बताई कि आईए और देखिये कि यहां की इस्थिति क्या है कब से यह अंडर पास बना हुआ लग बग दो सालों हो गया अंडर पास बने हुए यह दो सालों में कभी ऐसा हुआ है कि मतलब इसुखा हो कभी नहीं हमेशा पानी बरा र बशुखा बार सागर को बसे डााओ कंभी नहीं पार आरपाता है मतलब लोग पाल्डल या लेकिन बशाट के दिनमेशा साइकिल उपर से मतलब आम से नहीं आ सकते वह इसे बी अच्याख के इढ़ाता है इधर इस पार है क्हाँ उस पार है उस पार और यथर के जो देख करके इधर से उधर जाते हैं बच्चे देख करके नहीं जा सकते हैं बच्चे बच्चे होते हैं अगर किसी बच्चे को कुछ हो गया तब क्या होगा सरकार इसकी जबाब जबाब देही तै करेगी या नहीं तै करेगी सरकार मतलब इस बात को मतलब जो रेलबे अब इक कोई से बाई अपने बाई को पार करते हैं इस नजारे को हम देखते हैं बड़ा खुब सूर्वत नजारा होगा चलिए हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहे हैं ओफ्रीय के द्तिश्यक करते हैं ये एक मिंद्दत कर भूरा सा रुकेंगे थोड़े वक्त के लिए अल्प इसा जाते हैं Azamayş at a क्लब जलते हुए वन दीकत है भारतिये सरकार से आप चाहते हैं यह इसकी वेवस्ता बनाई जाए ताकि बच्च आराम से लोग आए जाए और जो बच्चे होते हैं कि यह मतलब पाइदा लाने जाने वाले जो बच्ची होते हूए उनको बहुत दिक्क हम उतना पाणी देख लीजий पूरा मतलब ब्वाई का जो पहिया है अधा पहिया लगभग लगभग ढूब जा रहा है कि अब कोई पैदल जाने कि मतलब हीमाकत भी नहीं कर सकता है आप सोच छक्ते हो कि आपको भी उस पार जाना है कि उस पार जाना है चलिए जाइए स्वागत है आपका कि रेलबे के द्वरा बनाये गए इस टनल में टनल कह सकते हैं या सुरंग एक तरफ से कह सकते हैं कि सुरंग अहीं माल लीजिए और चलिए हम उपर की तरफ अब आपको ले करके चलते हैं कि जो लोग आते जाते रहते हैं, वे लोग मतलब इस उपर से कैसे आते जाते हैं, देखिए, मतलब ट्रेन जा रही है, और उसको उस ट्रेक को पार करते हुए लोग कैसे आते जाते हैं, चलिए हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हैं, कभी भी कोई भी जान जा सकती है, औ और जान जो है बहुत कीमती है, कुछ लोग हमारे सामने इसमें आगे हैं, उनसे बादशीत करने का प्रयास करेंगे, एक रेल्वे का यह एक अनोखा मतलब अंडर पास कौशकते हैं, एक ऐसा अनोखा अंडर पास है, जिसमें हमेशा पानी भरा रहता है, और इस पानी को निक ढाल आजा सके देखिए एक बालक आ रहा है अभी बाबा पार करेंगे है कि दीजिए पार कर रहा है ज्यादा पान लगा यहां तक गुटने तक लगा रहता है चलिए देख लिजे प्रत्यक्षम किम प्रमारम हम आपको दिखाने का प्रयास कर रहा है कि जो रेलवे ट्रैक है एक मतलब लोग अपने लिए पार नहीं कर रहे हैं पार मतलब मजबूरन बस पार कर रहे हैं कि हमको इस पार से उस पार जाना है पानी लगा हुआ है तो कैसे जाएंगे देखिए हम थोड़ा मतलब इस पार से उस पार हो करके नियम को तोड़ करके ज अगर इस पार से उस पार जाना है तो आपको उपर उपर ही जाना पड़ेगा नीचे से आप जा नहीं सकते हैं दादी रोज पार करती हैं गे पानी में पार्शान लगा हुआ है कोई अधिकारी नहीं आते हैं उसको जाच कर देंके लिए आप बेवसी देख सकते हैं लोगों लोग जो हैं अपने जान पर खेल करके इस पार से उस पार मतलब इस रेलवे ट्रेक को पार करते हुए जाते हैं जबकि जो यह बना हुआ है इससे पार नहीं करते हैं कहा घर पड़ेगा पना आता है तो केवल गारी वाले पार करते हैं इंच 20 गाड़ी पार करते हैं कि वोड़े उस पहुए। मिन वाख नते हैं कोई ऐसा मतलब music गरह नहीं की मतलब इस को नहीं आते हैं वे डिग्नाइव पत्र लों sellers पतर को उमने प्रत्ना पत्र लुकल हमको मालमे के लिख लिखे हैं हो लोग कईसे पार करते हैं कि अधर लगता है पूरा पूरा नहीं लगता है पूरा पूरा अधत हो गया है अच्छा खत्रों के खिलाडी बन जाए किया लोग रहा है हैक अगर जादे मतलव होगा तो काई से पारकर इज्शा ओक निए चार पांच कुंटल अगर रहो तो की से पार करते हैं थत्रा पानी पानी रहाते है पानी आते हैं एंगी साहर मूंदर बोला जाता है अभर सक्ते हैं नों च्क्रास कि अअसमें ओलो जा一點 को कि अधनिक Arya जाता है अब को से जाते है। सुछ जाता है बारी साचें थे उधर चारा सतनी यह जा रिज्टा पार्म और मेस्त दाई गाम पूरा बार्에 सबना है… में पूल हो जोटो पर बनवायों इसे बनिया अन्न नोब घ्रीज बना होता तो ब बंफ बना तो जगा जोगा है नहीं यहां पर अधार बना अगे अन्न काम हुआ है हम लोग देखने में बागु नहीं बनिया बनना है आप सोता चल करको आप छड़ा देख लीजी हम लोग भी ती भाई रेल में थे पर प्रतिया में शुनिए थे हम लोग नमकरोटी खा के किसी ते ज़ा गहर बानवा है इधर छोड करको उधर हम लोगों पानी भी बहने के जगा एक एक मिनट आप रेल भाग जो कितने के लाग में करेघ सेवा निबृत हो चुके हैं और बता रहे हैं कि करूड की लागत से एर जो अंडर पास या बनता हैं तो इतना घू चाल का है अब है अधिकारी लोग जाने आप लोग जाने हम लोग चाने का बहुत को को जोड़ी डाल देगा हम लोग हमें सांप लोगे बीच मर आपको परसानी जली रहे हैं हमारा पूरा नब्र जिल रहा है हम उनुके कोई बटी आती है तो उतार जाता है कभी प्राथना पत्र लिखे इसके लिए कहाँ हो औहु हम क्या है । तही हम इक नागरिक नहीं है आपकी जिम्मिरारी बंति ऐसी बात नहीं बात जी आपका सही है लेकिन हम कुछ होते इस गाउं का हमसे बड़े-बड़े लोग है अपना कोश्ट जहलना है अपना बहुत दखिए अब इधर जितनी खेतिया है सीचाई करने के लिए क्या-क्या दूर्दसा होता है पाँच आदमी साथ आदमी मिलते है तो मसीन उठाते अगर किसी को अपना पंपिन सेट लेकर के जाना होगा तो धक्का देकर के लेकर के जाना होगा तो इस पार से उस पार उस पार देखके लिए को सूंस्ट सेत नहीं आशकता है अगर अग्ये वीडियो आप तक पंपना करके चाहिए तो इस समस्या पश़ानी सब्सक्राइब और एक बार हो सेके तो आ करके देख लिजिएगा अगर आपको पार करना है इस पार से उस पार जाना है तो हर हाल में रेलवेट ट्रैक को पार करना है उपर से पार करना है अपनी जान जोखी में डाल करके पार करना है अगर आपके यहां भी कोई ऐसा अंडर पास है जिससे उपर से इधर से इस पार से उस पार अगर जाने के लिए आपको उपर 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 जाना पड़ रहा है तो हमें सुचित करें हम वहां की भी खबर दिखाने का प्रयास करेंगे